दोस्तों लास्ट की वीडियो में हमने ना बेसिक जाना था binary numbers के बारे में एंड आज की वीडियो में ना हम ऑपरेशंस देखेंगे कुछ करके कि binary numbers में जनरली competitiveprogramming में क्या क्या ऑपरेशंस यूज होते हैं, उनको तुम कैसे यूज कर सकते हो। हम जानेंगे कि set bit किसको बोलते हैं, unset bit किसको बोलते हैं, कोई बिट सेट है या नहीं ये कैसे चेक करना है, किसी नंबर में कितनी bits सेट हैं, ये सब चीजें कैसे चेक करनी है, क्योंकि ये सारे जो ऑपरेशन है ना बहुत ज्यादा कॉमनली यूज होते हैं competitiveprogramming में एंड इनको जानना और अच्छे से समझना बेसिक इनका बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज की वीडियो में ना हम bits पे काफी सारे ऑपरेशंस करके देखेंगे, उनकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशंस देखेंगे एंड देखेंगे वो कैसे कैसे ट्रांसफॉर्म हो रही है एंड तुम्हें काफी बेसिक से पता चल जाएगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवन, स्वागत है आपका competitiveprogramming course के एपिसोड 48 में एंड फटाफट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना एक बेसिक टर्मिनोलॉजी जान लेते हैं जो बाइनरी सिस्टम में ना यूज होती है जनरली competitiveprogramming के क्वेश्चंस में भी, ये तुम्हें टर्म्स काफी कॉमनली देखने को मिल जाएंगी। तो लेट सपोज ना मेरे पास एक बाइनरी नंबर है, कोई भी बाइनरी नंबर, लेट से मैं उसको बोल देता हूँ one zero one one zero one one, ये मेरा एक बाइनरी नंबर है, ठीक है। अब इसमें टर्मिनोलॉजीज क्या है कि सबसे पहले हम बोलते हैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, LSB, वो हम बोलते हैं ये वाली बिट। तो सबसे पहले ना हम जो बाइनरी नंबर की इंडेक्सिंग होती है वो कहां से करते हैं, हम लेफ्ट टू राइट करते हैं। ये लेफ्ट है और ये राइट है, है ना। तो लेफ्ट टू राइट हम बाइनरी नंबर की रिप्रेजेंटेशन करते हैं। एंड इंडेक्सेस जो जनरली होते हैं ना वो जीरो बेस्ड होते हैं, तो हम इसको बोलते हैं ये जीरो इंडेक्स है, ये फर्स्ट इंडेक्स है, ये सेकंड इंडेक्स है। बेसिकली इंडेक्स नहीं बोलते, हम बोलते हैं ये जीरोथ बिट है, ये फर्स्ट बिट है, ये सेकंड बिट है, ये थर्ड बिट है, ये फोर्थ बिट है, ये फिफ्थ बिट है, ये सिक्स्थ बिट है, ये सेवेंथ बिट है। तो हमने इसको जनरली ऐसे बोलते हैं। एंड यहाँ पे जो लेफ्ट मोस्ट चीज जो होती है ना, लेफ्ट मोस्ट जो बिट होती है उसको हम बोलते हैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, इसको हम बोलते हैं least significant bit generally LSB। And जो राइट मोस्ट बिट होती है बेसिकली ये वाली, इसको हम बोलते हैं MSB, basically most significant bit. तो इसको हम बोलते हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। ये काफी तुम्हें कॉमनली देखने को मिल जाएगा कि लीस्ट सिग्निफिकेंट bits हटा दो, मोस्ट सिग्निफिकेंट bits हटा दो, मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट ये होती है एक नंबर में। तो ये काफी सारी टर्मिनोलॉजीज जो है ये तुम्हें कॉमन क्वेश्चंस में दिख जाएंगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं बिट सेट है कि नहीं। तो set bit का मतलब क्या होता है ना कि बिट बेसिकली वन है कि नहीं। Unset bit क्या होती है, बेसिकली जो बिट है वो जीरो है। तो हम किसी बिट को बोलते हैं कि वो बिट सेट है, उसका मतलब है कि वो बिट वन है। हम किसी बिट को बोलते हैं कि वो unset है, उसका मतलब वो जीरो है। तो बेसिकली यहां पे मैं बोल दूंगा जीरोथ बिट मेरी सेट है, मेरी फर्स्ट बिट सेट है, मेरी सेकंड बिट unset है, मेरी थर्ड बिट सेट है, मेरी फोर्थ बिट सेट है, फिफ्थ बिट सेट है, सिक्स्थ बिट unset है। और अगर इसमें इस पूरे बाइनरी नंबर में मैं बोलूं कि मेरी कितनी bits सेट हैं, तो मैं बोल दूंगा one two three four five six, मेरी सिक्स bits सेट है। तो ये जो बिट का काउंट होता है, set bits कितनी है, ये काफी कॉमनली यूज होता है काफी सारी टेक्निक्स में number theory के क्वेश्चंस के अंदर, तो ये जानना बहुत जरूरी है। तो अब ना हम देखते हैं कि किसी नंबर की बिट कोई सेट है कि नहीं, किसी नंबर की कोई आईथ बिट सेट है या नहीं, ये हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो लेट्स सपोज मेरे पास ना कोई बाइनरी नंबर है, मैं बोलता हूँ फाइव है मेरे पास, तो फाइव की बाइनरी क्या होती है वन जीरो वन, ये फाइव की बाइनरी है, ठीक है। तो अब मेरे को चेक करना है कि फाइव की बाइनरी में फर्स्ट बिट सेट है कि नहीं। फर्स्ट बिट कौन सी होगी, ये वाली फर्स्ट बिट है, ये जीरोथ बिट है और ये सेकंड बिट है, ठीक है। मेरे को चेक करना है कि फर्स्ट बिट सेट है कि नहीं। तो मैं क्या करूंगा ना, एक ऐसा बाइनरी नंबर निकालूंगा जिसकी सिर्फ फर्स्ट ही बिट सेट हो।
जिसकी फिर सिर्फ फर्स्ट बिट ही सेट हो, तो जिसकी सिर्फ फर्स्ट बिट सेट है वो बाइनरी नंबर क्या होगा, 0 1 0। ये वो नंबर हो गया ना जिसकी सिर्फ फर्स्ट ही बिट सेट है, बाकी सारी बिट जीरो है। तो अगर मैं इन दो नंबर्स का एंड कर दूं, इन दो नंबर्स का मैं अगर एंड कर दूं तो एंड क्या आएगा, 0 0 0, तो एंड जो है जीरो आ जाएगा। तो बेसिकली अगर एंड जीरो आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो फर्स्ट बिट है ना वो सेट नहीं है। क्योंकि क्या होगा कि अगर मेरे को कोई नंबर की आईथ बिट चेक करनी है कि सेट है कि नहीं, तो मैं क्या करूंगा ना, उस एक ऐसा बाइनरी नंबर लूंगा जिसमें सिर्फ आईथ ही बिट सेट हो। तो मेरे को लेट से किसी नंबर की चेक करनी है कि थर्ड बिट सेट है कि नहीं, तो मैं एक ऐसा नंबर लूंगा जिसमें सिर्फ थर्ड बिट सेट हो। तो थर्ड बिट जिसमें सेट है वो ये नंबर हो गया और बाकी सारे जीरो होंगे, है ना। अब ये वाला जो नंबर है इस नंबर में सिर्फ थर्ड ही बिट सेट है, ये जीरोथ बिट है, ये फर्स्ट बिट है, ये सेकंड बिट है, ये थर्ड बिट है, है ना, सिर्फ थर्ड बिट सेट है। अब मैं इस नंबर का किसी भी नंबर के साथ एंड कर दूं, अगर थर्ड पोजीशन पे उस नंबर में वन होगा तो ही इसका जो एंड है वो नॉन जीरो आएगा, क्योंकि ये वाले सारे जीरोस एंड होके जीरो बनाने वाले हैं। ये वाला जो वन है ना, ये एंड होके वन तभी बनाएगा जब उस पोजीशन पे, दूसरे नंबर की उस पोजीशन पे वन होगा तो, तो ही ये एंड करके वन बनाएगा। अब जिस भी नंबर के साथ मेरे को चेक करना है, अगर उस नंबर की वो थर्ड वाली बिट अगर वन होगी तो ही इस नंबर का एंड उस नंबर का एंड नॉन जीरो आएगा। अगर वो बिट जीरो हुई तो पूरा का पूरा एंड ही जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये तो जीरो ही देने वाला है, ये जीरो देने वाला है, सिर्फ ये एक लौता वन है जो हमें वन का वन देने वाला है, ठीक है ना। तो लेट्स से अगर कोई नंबर होता है यहाँ पे वन वन जीरो जीरो जीरो, है ना, तो इसमें हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो थर्ड बिट है, ये वाली जो थर्ड बिट है ये सेट नहीं है, तो इन दोनों का एंड हमारा जीरो हो जाएगा दोनों नंबर्स का, क्योंकि ये सारे जीरोस इनके साथ मिलके जीरो देने वाले हैं, ये सारे मिलके इसके साथ जीरो देने वाले हैं, और ये वाला जो है ये भी यहाँ पे जीरो दे देगा। बट अगर यहाँ पे थर्ड बिट सेट होती मेरी यहाँ पे, है ना, अगर यहाँ पे ये थर्ड बिट सेट होती तो इसका एंड का आंसर क्या आ जाता, zero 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 one zero zero zero. तो हमें बेसिकली आईथ बिट सेट है या नहीं किसी नंबर में, उसको चेक करने के लिए क्या निकालना है कि एक ऐसा नंबर जिसमें सिर्फ आईथ बिट सेट है, है ना, जिसमें सिर्फ आईथ ही बिट सेट है, एंड उसके साथ एंड कर देंगे। अगर एंड नॉन जीरो नंबर आ रहा है तो बेसिकली जो हमारा जो आईथ बिट है वो सेट होगा। अगर एंड जीरो आ रहा है तो हमारा जो आईथ बिट है वो सेट नहीं है। तो ये बेसिकली हमारी टेक्निक होती है काउंट करने की। तो यहाँ पे अगर मेरे को चेक करना था कि फर्स्ट बिट सेट है कि नहीं, तो मैंने जीरो वन जीरो के साथ एंड ले लिया। अगर मेरे को चेक करना था जीरोथ बिट सेट है कि नहीं, तो मैं जीरो जीरो वन के साथ एंड ले लेता, है ना। तो यहाँ पे मेरे को ये नंबर कैसे मिलेगा, अब बात आती है कि ये नंबर कैसे मिलेगा। बेसिकली ये नंबर है क्या, ये नंबर तो वही हो गया ना, one left shift I, one left shift zero क्या होगा, है ना, वन लेफ्ट शिफ्ट जीरो क्या होगा, सिर्फ वन होगा। वन लेफ्ट शिफ्ट वन क्या होगा हमारा, वन जीरो होगा। वन लेफ्ट शिफ्ट टू क्या होगा हमारा, यहाँ पे वन जीरो जीरो, एंड यहाँ पे तो सारे जीरो ही है साइड पे। तो ये हमारा basically ith number, ith bit अगर हमें सेट चाहिए किसी नंबर में तो हम वन लेफ्ट शिफ्ट टू कर देते हैं। एंड यहाँ पे ना एक और देखने वाली चीज है कि ना ये हमारी सारी टू की पावर्स होती हैं वन लेफ़्ट शिफ्ट वाली, ये मैंने एक्सप्लेन किया था लास्ट की वीडियो में कि ये टू की पावर्स होती हैं। तो अगर हम इसमें से वन माइनस कर दें, अगर हम इसमें से वन माइनस कर दें तो हमें एक ऐसा नंबर मिलता है जिसमें सारे वन्स हैं। हमें ऐसा नंबर मिलता है जिसमें सारे वन्स हैं और ये सारे जीरोज हैं। तो बेसिकली वन ज़ीरो ज़ीरो में से अगर मैं वन माइनस करता हूँ तो मेरे को एक ऐसा नंबर मिलता है जिसमें सारे वन्स हैं। ये किसकी रिप्रेजेंटेशन है? फोर की रिप्रेजेंटेशन है ना। तो फोर माइनस वन क्या होता है? थ्री होता है। तो थ्री की बाइनरी ये होती है zero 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 one one. तो बेसिकली वन वन थ्री की बाइनरी होती है। तो अगर हम वन ज़ीरो ज़ीरो में से वन माइनस कर रहे हैं तो हमें दो वन्स वाला नंबर मिलेगा। अगर मैं वन ज़ीरो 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 में से वन माइनस कर रहा हूँ तो मेरे को तीन वन वाला नंबर मिलेगा। अगर मैं यहाँ पे one zero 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 चार जीरोज वाला, यहाँ पे अगर मैं एक वन माइनस करता हूँ, है ना, तो यहाँ पे मेरे को चार वन वाला नंबर मिलेगा। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जो टू की पावर के जस्ट पहले वाला नंबर होता है, टू की पावर के जस्ट पहले वाला नंबर, उसमें सारे के सारे वन होते हैं, है ना। ये वन वन क्या है? ये थ्री है। टू की पावर के पहले वाला नंबर मतलब फोर माइनस वन थ्री है। ये वन वन क्या है? ये सेवन है। एट माइनस वन सेवन है। ये क्या है? फिफ्टीन है, है ना, सिक्सटीन माइनस वन। तो टू की पावर के जस्ट पहले वाला जो नंबर होता है उसमें सारे के सारे वन होते हैं। तो ये भी काफी यूज में आता है generally, and maybe next video में हम इसका यूज केस देखेंगे। तो यहाँ पे अगर हम सेट बिट का कोड देखें, सेट बिट का कोड यहाँ पे तुम देख रहे हो, मैंने ऑलरेडी ना एक प्रिंट बाइनरी का हमने कोड लिख रखा है। तो ये प्रिंट बाइनरी का कोड क्या कर रहा है, बेसिकली ना आईथ बिट को प्रिंट कर रहा है। यहाँ पे ये कैसे कर रहा है ये हम देखते हैं, बट सबसे पहले ना हम देख लेते हैं कि प्रिंट बाइनरी अगर लेट से मैं चलाता हूँ नाइन पे चलाता हूँ, ठीक है, नाइन पे चलाता हूँ तो ये मेरी नाइन की बाइनरी आ जाएगी यहाँ पे। तो मेरी ये नाइन की बाइनरी हो गई। अब मेरे को नाइन में चेक करना है कि मेरे को चेक करना है कि जीरोथ बिट सेट है कि नहीं। तो लेट से मैं इसको नाइन को ना एक नंबर में स्टोर कर लेता हूँ, int a is equal to nine, and मेरे को चेक करना है कि आईथ बिट सेट है कि नहीं, ठीक है। आईथ बिट मेरे को चेक करनी है सेट। तो आईथ बिट मैं बोलता हूँ अभी जीरोथ बिट चेक करते हैं लेट से। तो इफ, ठीक है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, a and one left shift i, ith bit check करनी है ना, आईथ बिट, तो one left shift i not equal to zero. अगर वो नॉट इक्वल टू जीरो है उसका मतलब क्या है, बिट सेट है, है ना। अगर नॉट जीरो आ रहा है तो मतलब वन और वन का एंड वन आ चुका है, है ना, तभी नॉन जीरो आएगा ना। तो यहाँ पे हम बोल देंगे सेट बिट, एल्स हम बोल देंगे C out not set bit, है ना। तो इसको हम चला के देख लेते हैं। तो नाइन्थ की जीरोथ बिट बोल रहा है सेट है। अब मैं यहाँ पे आई को लेट से वन कर दूंगा तो फर्स्ट बिट नाइन्थ की सेट है कि नहीं सेट है, तो यहाँ पे नॉट सेट बिट है। बट यहाँ पे उसके बाद तो हमारी सेकंड बिट भी सेट नहीं है, बट थर्ड बिट सेट है। तो थर्ड बिट यहाँ पे I equal to three डाल देते हैं, तो हम देखेंगे यहाँ पे बिट सेट आ जाएगा, है ना। तो ये सेट बिट है। तो ये ऐसे हम चेक करते हैं कि A and one left shift I हमें क्या बताएगा कि ए में आईथ बिट सेट है या नहीं। अगर वो नॉन जीरो आ रहा है तो मतलब सेट है, मतलब वन वन का जो एंड है वो जीरो हो चुका है, और अगर वो जीरो आ रहा है तो मतलब वो नॉट सेट बिट है, ठीक है। तो ऐसे हम चेक करते हैं कि कोई बिट सेट है कि नहीं। अब मेरे को किसी नंबर में कोई बिट सेट करनी हो, अगर मेरे को किसी नंबर में कोई बिट सेट करनी हो तो मैं कैसे सेट कर सकता हूं वो, तो मैं क्या करूंगा ना, बेसिकली वह हम वही निकालेंगे, वन लेफ्ट शिफ्ट आई निकालेंगे। तो वन लेफ्ट शिफ्ट आई क्या होता है कि आईथ बिट पे वन होगा, है ना, वो होता है वन लेफ्ट शिफ्ट आई।
तो इससे हम क्या करेंगे, उसका और कर देंगे। तो जैसे अगर मेरे को बोलना है कि मेरे को इसकी ना फ़र्स्ट बिट सेट चाहिए, ये वाला जो नंबर ए है मेरा, है ना, नाइन के बराबर है, मेरे को इसकी फ़र्स्ट बिट सेट चाहिए, ये वाली फ़र्स्ट बिट सेट चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, एक ऐसा नंबर लूँगा जिसकी फ़र्स्ट पोजीशन पे वन है और उसके बाद और कर दूँगा, और कर दूँगा। तो अगर मैं इसका और, इसका अगर मैं और इस ऐसे नंबर के साथ कर दूँ, ये वाला नंबर इस नंबर के साथ अगर मैं और कर दूँ इस नंबर का, है ना, और करके ये वाला रिजल्ट मिल जाएगा ना, ये वाला जीरो और ये वाला वन मिलके वन हो जाएगा। तो ये हम सेट बिट कर सकते हैं। तो सेट बिट कैसे करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे बस हम क्या कर सकते हैं, ए और वन लेफ़्ट शिफ्ट आई। तो मेरे को अगर फ़र्स्ट बिट सेट करनी है तो वन लेफ़्ट शिफ्ट वन, तो इसकी हम प्रिंट करके देख लेते हैं, प्रिंट बाइनरी करके देख लेते हैं, यहाँ पे स्लैश एन डाल देते हैं। तो तुम देख रहे हो यहाँ पे हमारी फ़र्स्ट बिट सेट हो गई है। अब मेरे को अगर कोई बिट Unset करनी है, अगर मेरे को ये ये हमारा क्या कोड हो गया कि ए और वन लेफ़्ट शिफ्ट आई का बेसिकली क्या मतलब हो गया कि बिट सेट करनी है, ये बिट सेट कर दी। अगर मेरे को Unset करनी है, मेरे को Unset करनी है, तो Unset कैसे करूंगा मैं कोई बिट को? तो देखो हमने सेट बिट के लिए कैसा एक नंबर निकाला, हमने सेट बिट के लिए एक नंबर निकाला जिसके आईथ पोजीशन पे वन होगा और उसका और कर दिया। Unset कैसे होता है, कोई अगर बिट वन होगी तो उसको Unset कैसे करूंगा, जीरो के साथ एंड करना पड़ेगा उस बिट का, तो ही Unset होगी ना। तो मेरे को लेट्स से अगर नाइन की थर्ड बिट Unset करनी है तो मैं कैसे करूंगा, तो यहाँ पे हम ना देख लेते हैं। तो नाइन की हमारी बाइनरी क्या है, बेसिकली नाइन की हमारी बाइनरी है वन जीरो जीरो वन और यहाँ पे सारे जीरोज हैं, ठीक है, यहाँ पे सारे जीरोज हैं। अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को ना ये वाली बिट Unset करनी है। सेट के लिए हमने क्या बोला कि ये बिट अगर सेट करनी थी तो यहाँ पे वन रख के बाकी सारे जीरोस रख देंगे और इन दोनों का और ले लेंगे, और ले लेंगे एंड यहाँ पे हमें मिल जाएगा जीरो वन जीरो, यहाँ पे वन था और यहाँ पे वन और जीरो और जीरो, ये मिल जाएगा हमें बेसिकली, है ना। तो ये हमारा एक नंबर हो गया जिसमें हमने ये सेट बिट कर दी। बट अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पे ना मेरे को अब ये वाली बिट Unset करनी है। तो मेरे को रिजल्ट क्या चाहिए, यहाँ पे रिजल्ट ऐसा चाहिए one zero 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 zero. तो ये वाली बिट Unset करनी है मेरे को। तो ये कैसे करूंगा, तो बेसिकली अगर मेरे को एक ऐसा नंबर मिल जाए जिसमें बाकी सारे वन है, ये वाला नंबर, तो इसमें क्या होगा, तो ये वन क्या करेंगे ना, वन का वन के साथ वो एंड जीरो ही हो जाएगा। तो वन वाली बिट हमेशा प्रिजर्व रहेगी, तो ये वाले वन और ये वाले वन का एंड वन हो जाएगा, बट वन का जीरो हमेशा जीरो हो जाएगा। तो बेसिकली ना बाकी सारा नंबर प्रिजर्व हो रहा है, बाकी सारा नंबर प्रिजर्व हो रहा है, क्योंकि वन का वन के साथ एंड करेंगे तो वन आ रहा है, जीरो के साथ एंड करेंगे तो जीरो आ रहा है। तो बेसिकली ऊपर वाली सारी bits प्रिजर्व हो रही हैं, है ना, ऊपर वाली सारी bits प्रिजर्व हो रही हैं जब नीचे सारे वन है और हम एंड कर रहे हैं। बट यहाँ पे जहां पे जीरो होगा, जहां पे जीरो होगा ना, यहाँ पे इसका कोई भी ऊपर वन हो चाहे जीरो हो, वो बिट Unset हो जाएगी एंड करने पे, यहाँ पे जीरो आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारा जीरो आ जाएगा। तो हमें एक ऐसा नंबर ढूंढना है, अगर आईथ बिट Unset करनी है तो एक ऐसा नंबर ढूंढना है जहां पे आईथ बिट पे जीरो और बाकी सारे वन हो। तो बेसिकली ये नंबर क्या है, ये बेसिकली इन्वर्टेड फॉर्म है किसकी, एक ऐसा नंबर जिसमें सिर्फ आईथ पोजीशन पे वन हो तो अगर मेरे को आईथ पोजीशन को सेट करना होता तो मैं ये वाला नंबर यूज करता। अब इसको इन्वर्ट कर दूंगा तो मेरे को ये वाला नंबर मिल जाएगा। इन्वर्ट कैसे करते हैं ना, हम यहाँ पे कोड में देखते हैं। तो लेट से अगर मेरे पास एक नंबर है, बाइनरी है ना, प्रिंट बाइनरी, तो प्रिंट बाइनरी ये मेरा नाइन था, है ना। तो अगर मैं प्रिंट बाइनरी करता हूँ, यहाँ पे टिल्डा ऑपरेटर होता है, टिल्डा। टिल्डा क्या करता है ना, इन्वर्ट कर देता है बाइनरी को। तो यहाँ पे अगर मैं टिल्डा ऑफ ए की बाइनरी प्रिंट करूँ तो हम देखते क्या आता है। तो यहाँ पे तुम देख रहे हो क्या आ रहा है, ये नाइन की बाइनरी थी, मतलब ए की बाइनरी, ए में नाइन स्टोर्ड है, तो ये टिल्डा ऑफ ए मतलब ये जो हमने प्रिंट किया ये इसकी बाइनरी है। तो इसमें देखो क्या हो रहा है, सारे जीरोस वन बन गए हैं, है ना, सारे जीरोस वन बन गए यहाँ पे, और जो वन था वो जीरो बन गया है। तो अगर मैं यहाँ पे लेट से वन लेफ्ट शिफ्ट आई, मतलब लेट से अगर मेरे को थर्ड बिट Unset करनी है तो मैं यहाँ पे वन लेफ्ट शिफ्ट थ्री देता हूँ, ठीक है। तो वन लेफ्ट शिफ्ट थ्री का यहाँ पे मैंने प्रिंट किया तो ये आ गया नंबर, है ना, वन लेफ्ट शिफ्ट थ्री ये आ गया नंबर मेरा। अब मेरे को वन लेफ्ट शिफ्ट थ्री का इन्वर्जन चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, टिल्डा डाल दूंगा, टिल्डा डाल दूंगा यहाँ पे। तो ये टिल्डा डाल दिया। अब देखेंगे क्या होगा, एक ऐसा नंबर मिल जाएगा जहां पे यहाँ पे थर्ड बिट पे जीरो है और बाकी सारे वन है, बाकी सारे वन है। तो मैं क्या कर सकता हूँ ना, इस नंबर का अगर एंड मैं ले लूं ए के साथ, ए एंड अगर ये नंबर कर दूं मैं, तो मेरी क्या होगी, थर्ड बिट Unset हो जाएगी, थर्ड बिट मेरी Unset हो जाएगी। तो अगर इसको मैं प्रिंट करके देखूं तो यहाँ पे तुम देखोगे ये जो ए में हमारी जो थर्ड बिट सेट थी वो Unset हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने थर्ड बिट को Unset कर दिया है। तो ये क्या था, ये हमने क्या किया, बिट को सेट किया, यहाँ पे हमने बिट को Unset किया। तो अगर मेरे को आईथ बिट Unset करनी है तो ये वन लेफ्ट शिफ्ट आई बन जाएगा, है ना। और यहाँ पे अगर आईथ बिट Unset करनी है तो ये वन लेफ्ट शिफ्ट आई बन जाएगा। तो ये बेसिक फॉर्मूला हो गया कि बेसिकली बिट को सेट और Unset कैसे करना है, है ना, बिट को Unset और सेट कैसे करना है। तो इसको वापस ले लेते हैं ताकि ये प्रिजर्व रहे। अब मैं बोलता हूँ ये हो गया हमारा बिट Unset का एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं कि बिट को टॉगल कैसे करना है। टॉगल मतलब वन को जीरो कैसे बनाना है, जीरो को वन कैसे बनाना है, ठीक है। तो अगर कोई भी बिट को तुम्हें टॉगल करना है ना, टॉगल अ बिट, तो हमें किसी भी नंबर की अगर कोई बिट टॉगल करनी है, बेसिकली टॉगल का मतलब क्या होता है, वन को जीरो बनाना और जीरो को वन बनाना। तो उस केस में हम क्या करते हैं कि ऐसा नंबर बनाएंगे जिसमें उस पोजीशन पे सिर्फ वन हो और बाकी जीरो हो। तो बेसिकली जो हमने यहाँ पे set bit वाले केस में किया था, एक ऐसा नंबर बनाएंगे जो आईथ पोजीशन पे, अगर आईथ बिट को टॉगल करना है तो आईथ पोजीशन पे वन होगा और बाकी सारे जीरो होंगे, और उस नंबर के साथ ना एक्चुअल नंबर का एक्सॉर दे देंगे। एक्सॉर क्या करता है, वन और वन का एक्सॉर तुम देखते हो जीरो होता है, वन और जीरो का एक्सॉर क्या होता है, वन होता है। तो बेसिकली अगर वन का एक्सॉर वन के साथ लेंगे तो वन जीरो बन जाता है, वन का एक्सॉर अगर जीरो के साथ लेंगे तो जीरो वन बन जाता है। तो बेसिकली एक्सॉर जो ऑपरेशन होता है ना, बिट को टॉगल करता है। बेसिकली मेरे को यहाँ पे लेट से अगर नाइन की ना सेकंड बिट को टॉगल करना है, नाइन्थ की सेकंड बिट को टॉगल करना है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे प्रिंट बाइनरी, यहाँ पे नाइन है हमारा, इसका एक्सॉर किससे कर दूंगा, जिस बिट सेकंड बिट को टॉगल करना है ना तो one left shift two, second bit को टॉगल करना है तो वन लेफ्ट शिफ्ट टू के साथ एक्सॉर कर दूंगा। तो हम यहाँ पे देखते हैं क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे जीरो थी सेकंड बिट, यहाँ पे सेकंड बिट जीरो थी ना, तो वो वन बन गई है।
सेकेंड बिट ज़ीरो थी, वो वन बन गई है। तो अगर मैं को थर्ड बिट को टॉगल करना होता बेसिकली वन से ज़ीरो और ज़ीरो से वन वन से ज़ीरो और ज़ीरो से वन तो मैं यहाँ पे कर दूँगा थ्री तो यहाँ पे तुम देखोगे थर्ड बिट को टॉगल कर देगा ये। तो थर्ड बिट हमारी वन थी और उसको ज़ीरो बना दिया है। तो इन्वर्ट करता है एक्सॉर ऑपरेटर टॉगल करता है ऑन ऑफ़ करता है bits को। तो ये होता है हमारा टॉगल ऑपरेशन कि हम टॉगल कैसे कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि बिट काउंट कैसे निकालना है। तो बिट काउंट क्या होता है बेसिकली कि set bits कितनी है इसमें, इस नंबर में set bits कितनी है। तो अगर मेरे को किसी भी नंबर में इंटीजर नंबर में अगर मेरे को निकालना है कि set bits कितनी है तो वो हम कैसे निकाल सकते हैं? यहाँ पे हम ना एक लूप चला देंगे while int i is equal to zero तो अगर 32 bits का नंबर है तो यहाँ पे 31 का लूप चला देंगे, i greater than equal to zero minus minus i, है ना? तो यहाँ पे ये लूप चला दिया हमने। एंड यहाँ पे इसके बाद ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं ना सीधा, if a and one left shift i not equal to zero, if a and one left shift i not equal to zero, तो हम क्या कर देंगे यहाँ पे, हम काउंट प्लस प्लस कर देंगे। लेट से अगर हमें इंटीजर bits का काउंट चाहिए कि कितनी सेट है, तो हम यहाँ पे count is equal to zero कर देते हैं एंड यहाँ पे काउंट प्लस प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो अब मैं चेक कर लेता हूँ, तो इसके बाद सी आउट काउंट कर देते हैं। यहाँ पे फॉर सॉरी फॉर लूप आएगा यहाँ पे, तो तुम देख रहे हो यहाँ पे टू आंसर आ गया, बेसिकली टू आंसर आ गया यहाँ पे। तो टू बेसिकली क्या बोल रहा है हमारा कि दो बिट सेट है। अगर मैं बोलता यहाँ पे कोई और नंबर होता मेरा एक ही जगह, एक ही जगह लेट से मैं बोल देता हूँ यहाँ पे ट्वेल्व होता, ठीक है। तो ट्वेल्व की बाइनरी देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे ए प्रिंट कर देते हैं सबसे पहले नाइन की जगह। तो देख रहे हो ट्वेल्व की बाइनरी में भी टू है, तो कोई और नंबर लेते हैं थर्टीन ले लेते हैं लेट से, तो थर्टीन की वन वन जीरो वन हो जाएगी, है ना। तो ये बाइनरी है, तो यहाँ पे तुम देख रहे हो थ्री आ गया है। तो बेसिकली ये set bits को काउंट कर रहा है। set bits को ना तुम ये भी तरीके से काउंट कर सकते हो। ये बेसिकली ये देखो ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है कि एक नंबर को ना लेफ्ट शिफ्ट आई करके एंड कर रहा है, लेफ्ट शिफ्ट आई करके एंड कर रहा है। तो लेफ्ट शिफ्ट जीरो करके नंबर को क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, है ना। तो जो भी बिट होगी अगर एंड कर देंगे वन के साथ, यहाँ पे, यहाँ पे हो क्या रहा है, तो लेट से अगर मेरा ये थर्टीन नंबर था, थर्टीन की बाइनरी ये है ना, थर्टीन की बाइनरी ये है हमारी, तो थर्टीन नंबर अगर मैंने प्रिंट बाइनरी में पास किया तो थर्टीन की बाइनरी में हो क्या रहा है बेसिकली तुम देख रहे हो। अब यहाँ पे मैं नंबर लेफ्ट शिफ्ट आई का एंड कर रहा हूँ वन के साथ। अब वन के साथ एंड करने का मतलब क्या है तुम देखो, वन के साथ एंड करने का मतलब है कि अगर वन की बाइनरी क्या है बेसिकली सारे जीरो और बस जीरोथ बिट पे वन होगा, तो वन का जो किसी भी नंबर के साथ अगर वन का एंड करूँगा मैं, तो वो हमेशा तभी नॉन जीरो आएगा जब वो फर्स्ट पोजीशन उसकी नॉन जीरो होगी, मतलब फर्स्ट बिट जो होगी वन होगी। तो यहाँ पे हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम ना आईथ बिट को, हम ना आईथ बिट को जीरोथ पोजीशन पे लेके जा रहे हैं। नम लेफ्ट शिफ्ट आई क्या कर रहा है, आईथ बिट को जीरोथ पोजीशन पे लेके जा रहा है, है ना, आईथ बिट को जीरोथ पोजीशन पे लेके जा रहा है। अरे वन के साथ एंड करके चेक हो रहा है कि वन आ रहा है कि नहीं, वन के साथ एंड करके चेक हो रहा है कि वन आ रहा है। तो अगर आईथ बिट जीरो होगी और वो जीरोथ पोजीशन पे जाएगी तो जीरो और एंड वन का क्या जीरो आ जाएगा। अगर आईथ बिट वन होगी और वो जीरोथ पोजीशन पे जाएगी तो वन वन एंड हमारा वन आ जाएगा। तो इससे बेसिकली हमारा क्या हो रहा है कि आईथ बिट हमें पता चल रही है कि वन है कि नहीं। तो यहाँ पे भी इसके साथ भी काउंट कर सकते हो। तो यहाँ पे सी आउट की जगह क्या कर सकते थे हम, सी आउट की जगह हम यहाँ पे कर सकते थे count plus is equal to. तो ये भी एक तरीका हो सकता है हमारा बिट bits काउंट करने का, है ना। बट ये तो मतलब हो गया समझने के लिए। वैसे ना इनबिल्ट एक फंक्शन भी होता है हम बिट काउंट करने का, तो इनबिल्ट फंक्शन का नाम होता है built in pop count, underscore underscore built in underscore pop count. तो इससे क्या होता है ना, हमें set bits का काउंट मिल जाता है। तो तुम देख रहे हो ये भी थ्री प्रिंट हो गया है, राइट। तो ये भी थ्री प्रिंट हो गया, तो तुम डायरेक्टली ना ये इनबिल्ट फंक्शन भी यूज कर सकते हो यहाँ पे। और एक और फंक्शन होता है, तो यहाँ पे अगर मैं बिल्ट इन पॉप काउंट में यहाँ पे मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि अगर मैं ना कोई लॉन्ग नंबर दे दूँ, अगर मैं कोई लॉन्ग नंबर दे दूंगा ना यहाँ पे, तो लेट से मैं यहाँ पे दे देता हूँ one L L left shift thirty five दे देता हूँ। ये मतलब ये लॉन्ग नंबर हो गया thirty two thirty one bits के बाद। तो यहाँ पे तुम देख रहे हो एरर आ जाता है और यहाँ पे आंसर भी रॉन्ग आ गया। क्यों आ रहा है? क्योंकि ये जो बिल्ट इन पॉप काउंट है ना, ये सिर्फ इंटीजर्स के लिए काम करता है। अगर तुम्हें लॉन्ग नंबर पे चाहिए ना बिल्ट इन पॉप काउंट के लॉन्ग नंबर में तुम्हें जानना है कि कितनी set bits हैं, तो यहाँ पे ना built in pop count L L use करना पड़ेगा। तो ये तुम्हें बता देगा वन लेफ्ट शिफ्ट थर्टी फाइव में कितनी set bits है। तो देख लो यहाँ पे वन आ गया है, क्योंकि इसमें तो ऑब्वियसली वन ही होगी ना। तो यहाँ पे अगर माइनस वन कर दिया तो यहाँ पे थर्टी फाइव bits हमें दिखा देगा कि थर्टी फाइव बिट सेट है, है ना। One left shift zero minus one में कितनी बिट सेट होती है, जीरो बिट सेट होती है। One left shift one minus one में कितनी बिट सेट होती है, वन बिट सेट होती है। तो ऐसे हम बेसिकली निकाल सकते हैं कि कितनी बिट सेट है, बिट सेट है या नहीं, कैसे बिट को Unset करना है, कैसे बिट को सेट करना है, कैसे टॉगल करना है। तो ये सारे जो बेसिक ऑपरेशन है binary numbers के ऊपर, जो क्वेश्चंस में काफ़ी सारे काम आते हैं, एंड ये तुम्हें काफ़ी ध्यान में रखने हैं। एंड ये तुम कैसे जानोगे, कैसे समझोगे इनको और अच्छे से, बस इनकी binary numbers को रिप्रेजेंटेशन में देखो और देखो कि एंड कब कर रहे हैं और कब कर रहे हैं, बिट सेट के लिए और बिट Unset के लिए हम कैसा देख रहे हैं। तो बिट सेट के लिए हम क्या करते हैं, one left shift I use करते हैं। बिट Unset के लिए क्या करते हैं, वन लेफ्ट शिफ्ट आई का इन्वर्टेड, है ना, वन लेफ्ट शिफ्ट आई का इन्वर्टेड चीज यूज करते हैं। तो बेसिकली ये सारी चीजें देखो एंड तुम ना binary numbers को इमेजिन करो, तो तुम्हें काफी ये ना धीरे धीरे क्लियर होना शुरू हो जाएगा एंड काफी इजी है ये। तो I hope तुम सबको ना सारी चीजें समझ आ गई हो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में ना हम काफी सारे बिट मैनिपुलेशन की ट्रिक्स टिप्स जानेंगे कि क्या क्या छोटे छोटे ऑपरेशन होते हैं बिट मैनिपुलेशन में जो तुम्हें हेल्प कर सकते हैं day to day coding life में। तो वो सारी चीजें हम जानेंगे एंड उन सब चीजों को जानने से पहले ये सारी चीजें क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो अगर ये चीज क्लियर नहीं हुई तो तुम वीडियो को दोबारा देखो एंड खुद कोड लिख के देखो इन चीजों का, खुद binary number प्रिंट करके देखो कि कैसे हो रहा है। तो ये सारी चीजें तुम खुद समझो अच्छे से एक बार, एंड तभी तुम्हें नेक्स्ट वाला वीडियो भी एक, एक बार अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हम जानेंगे कि set bit किसको कहते हैं, Unset bit किसको बोल, कि ये zero first second third fourth तो हमने एंड यहाँ पे ये जो वन है ना, ये वाला वन जीरो बेस्ड, एंड यहाँ पे जो लेस तो फाइव की बाइनरी, तो फाइव की बाइनरी क्या होती है, तो यहाँ पे अगर मेरे को चेक करना था कि सेकंड बिट सेट, तो यहाँ पे अगर मेरे को चेक करना था कि जब मैं जीरो और वन का एंड करूंगा तो वो जीरो आ जाए।